Hello my YouTube family, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं। तो ये है सुबह का टाइम, सुबह सुबह मेरा ब्लॉग शुरू हो चुका है। तो सुबह में मैं आज खाना में बना रही हूँ पालक वाली सब्ज़ी, मिक्स आलू पालक बैगन वाली सब्ज़ी और चावल चटनी। और बाकी बच्चे लोगों के लिए देखती हूँ क्या नाश्ता मैं बनाऊँगी। पहले तो खाना में ही मैं लग गई हूँ क्योंकि बच्चे लोग अभी ब्रश व्रश किए ही नहीं हैं, तो मैंने सोचा कि चलो पहले खाना ही बना लेती हूँ क्योंकि हस्बैंड को जाना है ऑफिस और बच्चे लोगों की आज छुट्टी है, तो आराम से थोड़ा बनाऊँगी इन लोग का नाश्ता। बाबू और परी दोनों लोगों के स्कूल में बड़े बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा है, इसीलिए आज छुट्टी है। आज चावल मैंने बना लिया और चटनी भी बना लिया है, सिर्फ सब्जी बनाना बाकी है। तो सब सब्जी जब तक बनेगा तब तक मैं सोची कि चलो चादर बदल लेती हूँ। चादर बहुत दिन हो गए थे बदले हुए। इस रूम में कोई सोता नहीं है इसलिए ज़्यादा दिन चल जाता है क्योंकि साफ़ ही रहता है। कोई अब जब सोएगा तभी तो गंदा होगा। बहुत कम इस कमरे में हम लोग रहते हैं, ज़्यादातर तो हम लोग बाहर वाले कमरे में ही रहते हैं ठंडी के मौसम में, और इसमें गर्मी के मौसम में मैं दिन में अपना दोपहर में सोती हूँ। वैसे भी मुझे मशीन लगाना है तो मैंने सोचा कि आज कपड़े कम हैं तो चादर बदल देती हूँ, थोड़ा सा कपड़ा भी हो जाएगा धुलने के लिए। अभी तो मौसम भी ठीक हो गया है तो हम लोग एक ही कंबल ओढ़ रहे हैं और बच्चे लोग रजाई ओढ़ लेते हैं। और इस वाले रजाई को मैं सोच रही हूँ कि धूप दिखा के ना दीवान में रख दूँ। ऐसे देखने में तो बहुत हल्का लगता है, बहुत हैवी नहीं है ये, लेकिन बहुत ज़्यादा ही गर्म रखता है। अच्छा है वैसे, बहुत ही सॉफ्ट है। और पिछले साल का ना हम
कुंभ मेला में से लिए हैं तो मेरा चादर भी बदल गया। अब मैं लगा लूँगी मशीन, कपड़ा धोऊँगी क्योंकि कपड़ा मशीन में ही आज लगा के धोऊँगी। चादर वगैरह है ना, चादर रहता है तो मैं हाथ से नहीं धोती हूँ और ठंडी के मौसम में तो वैसे भी हाथ से नहीं धोती हूँ, गर्मी के मौसम में तो हाथ से धो भी लेती हूँ। तो इधर मैं आ गई हूँ किचन में, बना रही हूँ नाश्ता। नाश्ता में आज बना रही हूँ मैं चीला और चाय बनाऊंगी एक साइड में। चाय तो अपने लिए ही बनाऊंगी, देखती हूँ बच्चे लोगों से पूछूंगी, इन लोग को भी खाना होगा तो बना लूँगी और एक एक पीस चीला बनाऊंगी और हम सभी लोगों का नाश्ता हो जाएगा। परी तो नहा धो ली हो, बाबू को नहलाना बाकी है और मेरा नहाना बाकी है। हम दोनों लोग अभी नहाएंगे थोड़ी देर में नाश्ता करने के बाद। वो तो अपना नहा धो के बैठ के पढ़ रही है।
नाश्ता बनाने के पहले ही मैंने लगा दिया था मशीन कपड़ा धुलने के लिए, तो कपड़ा धुल गया है। अब मैं ड्रायर करके सारे कपड़े सुखा लूँगी और दोबारा का भी कपड़ा इसमें डाल के चला दूँगी। जब तक धुलता रहेगा तब तक मैं ले जाके सारे कपड़े छत पे डाल दूँगी, अपना सूखता रहेगा। सारा गंदा कपड़ा ढूंढ ढूंढ के आज निकाली हूँ तो कुछ ज़्यादा ही कपड़ा हो गया। सारे कमरे का मैंने आज चादर बदल दिया था, ये दोनों बेड पर का, फिर उसके बाद बेडरूम का, और बाकी रेगुलर के भी कपड़े थे तो इसलिए ज़्यादा कपड़े हो गए। तो सारा कपड़ा सूख गया है और मेरा नहाना धोना भी हो गया। बाबू स्कूल से आ गया, तो अभी मैं आप लोगों से मिल रही हूँ दोपहर में। बेटी भी स्कूल से आ गई है, तो ये लोग का खाना पीना सब कुछ हो गया है। तो फिर उसके बाद मैं गई छत पर से कपड़े उठा के लाई हूँ। सारा कपड़ा सूख गया था, धूप भी अच्छी वाली थी तो इसलिए कपड़े भी सूख गए। अब सारे कपड़े मैं लगा लूँगी तय। फिर उसके बाद बच्चे लोगों को अमरूद खाना था तो वही धो के दी हूँ और काम करके मैं भी फुर्सत हो गई हूँ। अभी कपड़े में लगा दूँगी तह ना, फिर उसके बाद मैं भी फ्री हो जाऊँगी तो करूँगी अपने वीडियो का काम कुछ, और एडिटिंग करती हूँ, फिर थंबनेल लगाती हूँ, वही वीडियो वाला काम। अभी मैं थैला सिलने जा रही हूँ क्योंकि फट गया है, मैं पहले का ही बना रखी थी, तो इसमें सब्जी उब्जी ले आते हैं हस्बैंड। इसका सिलाई ही खुल गया है, तो हस्बैंड कई दिन से बोल रहे थे कि इसको सील दो क्योंकि ज़्यादा खुल गया है, सब्जी उब्जी लाने में ना गिरेगा। तो वही मुझे याद आया, तो मैंने सोचा चलो आज फुर्सत हो गई हूँ जल्दी तो इसको सील देती हूँ। रोज़ ही आजकल आजकल हो रहा था, मुझे आलस भी आता है छोटा मोटा ये सब काम करने में। मैं सोचती हूँ चलो अच्छा कल कर दूँगी। जिसके बिना काम नहीं रुका रहता है ना, उसको मैं सोचती हूँ कि उसको टालती रहती हूँ, सोचती हूँ चलो दूसरे दिन कर लूँगी। और जो तो ज़रूरी काम रहता है उसको तो करना ही है। और छोटा मोटा चीज़ तो मैं घर में ही सिल लेती हूँ, काम चलाऊँ, मुझे सिलाई आता है, बहुत ज़्यादा तो नहीं आता है।
हो रहा है, सारा काम हो चुका है। मैं जा रही थी परी को खाना देने। अभी वो ना खाना मांग रही, मम्मा खाना दे दो, बैठ के टीवी देख रही थी। कल उसका एग्ज़ाम है तो आज उसकी छुट्टी है ना, तो वो घर में बैठ के पढ़ रही थी कब से। तो अभी बोली है कि मुझे वो क्या बोलते हैं उसको, बालिका वधू, बालिका वधू सीरियल देखती है, उसको बहुत अच्छा लगता है, तो वही देख रही है। और बोली है खाना देने के लिए, तो अभी जा रही हूँ खाना देने। तो मैंने सोचा थोड़ी देर आप लोगों से बात कर लेती हूँ। और मैं ना अभी अभी क्या की हूँ, थैला सिली हूँ। थैला मतलब झोला, झोला पुराने पैंट का मैंने सिल रखा था, लेकिन उसकी सिलाई खुल गई, तो फिर उससे मैंने उसको सिलाई लगाया, क्योंकि हस्बैंड ना सब्जी उब्जी उसी में लाते हैं, तो बोले कि सील देना, नहीं तो फिर सब्जी गिरने लगता है, आलू वगैरह कुछ लो तो गिरने लगता है। तो आज जल्दी फ्री हो गई, तो मैंने सोचा चलो सिल देती हूँ उसको, नहीं तो रोज़ आजकल आजकल रह जा रहा है। तो पसंद आता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लिया कीजिए। तो चलिए फिर मैं थोड़ी देर में मिलती हूँ आप लोगों से। अभी मैं जा रही हूँ उसको परी को खाना देने। सारा काम तो हो ही गया है। अभी मैं थोड़ी देर ना अपना वीडियो का काम करूँगी। वो लोग टीवी देख रही हैं, इसलिए मैं दरवाज़ा बंद करके आप लोग से बात कर रही थी। और आज मैंने छोटी सी बिंदी लगाई हूँ, देखिए ब्लैक कलर की। रोज़ मैं बड़ी बिंदी लगाती थी, तो मैंने सोचा कि चलो आज छोटा सा बिंदी लगा के देखती हूँ कैसा लगता है, क्योंकि मेरा फेस बहुत बड़ा है ना, इसकी वजह से मैं बड़ा बिंदी ही लगाती हूँ। छोटा ऐसा लगता है कि मेरे चेहरे पर पता ही नहीं चलता है। चलिए फिर बातें तो बहुत हो गई, बात करना चाहूँगी तो बहुत ज़्यादा बात हो जाएगी, बहुत वीडियो लंबा भी हो जाता है। तो
अभी मैं ना रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ। रात के खाना में बन रहा है सब्जी रोटी। तो हस्बैंड पनीर लेके आए तो बोले कि मैं सब्जी बनाऊँगा, तुम काट पीट के मुझे तड़का का सामान पूरा लगा के दो और मैं सब्जी में छौंक लगाऊँगा। हम कहे ठीक है, आप ही सब्जी बनाइए, क्योंकि ज़्यादातर पनीर की सब्ज़ी वही बनाते हैं। चॉपर की वजह से ना मेरा काम बहुत आसान हो गया है। अभी कोई चीज़ जैसे पनीर की सब्ज़ी बनाना है और कोई आलू मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाती हूँ तो एक साथ लहसुन, प्याज, अदरक, मिर्च सब कुछ डाल के चॉप कर लेती हूँ। सही रहता है, हाथ भी नहीं करता और जल्दी से हो भी जाता है। मुझे बड़ा आराम लगता है इसमें करने में। तो हस्बैंड सब्जी बनाने के लिए आ गए किचन में, बोल रहे हैं कि जल्दी करो, कितना धीरे धीरे करती हो काम।
मैं बोली फिर कि सब्जी काटने में ज़्यादा टाइम लगता है, बनाने में थोड़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो कह रहे हैं अच्छा काट उट के दो बातें कम करो। <laughs> जिस दिन ये सब्ज़ी बनाते हैं ना, उस दिन मुझे बड़ा आराम लगता है। भले ही सारा सामान मैं इकट्ठा करके दे देती हूँ इनको काट पीट के, लेकिन मुझे बड़ा आराम लगता है। बड़ी अलग सी खुशी मिलती है कि चलो आज सब्ज़ी नहीं बनाना है। होता है ना कि काम जिस दिन कम रहता है उस दिन खुशी मिलती है। कभी कभी हस्बैंड वाइफ मिलजुल के ऐसे ही काम कर लेते हैं। वो सब्ज़ी बना देते हैं और मैं रोटी बना लेती हूँ। और बहुत बार तो ऐसा भी होता है कि ये तड़का वड़का पूरा प्याज व्याज ना खुद से ही काट लेते हैं। अगर मैं कोई दूसरा काम कर रही होती हूँ ना तो बोलते हैं कि चलो कोई नहीं, मैं अपने आप काट के ही छौंक लगा लूँगा।
काम करना ना करना वो अलग चीज़ है। देखिए इनको काम बहुत ज़्यादा आता भी नहीं है, कुछ भी नहीं कर किए हैं पहले का भी। सासू माँ बोलती हैं कि मैंने कुछ इनसे इसे करवाई ही नहीं हूँ, इसलिए इसको कुछ भी नहीं आता है। तो देखिए जो बचपन से कुछ नहीं किया है वो काम अब जाके क्या करेगा, तो वही मैं बोलती भी नहीं हूँ। और वैसे काम करे या ना करे फ्रेंड, लेकिन मेरे हस्बैंड नेचर वाइज बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा केयरिंग है, हम लोगों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। चाहे वो खाना पीना हो, खाने पीने के मामले में भी बहुत ज़्यादा हम लोगों को बोलते रहते हैं दिन भर, ये खाओ वो खाओ, फ्रूट खाओ, सब कुछ बोलते रहते हैं जब घर में रहते हैं। तो सब्जी बन जाएगा तो फिर इसके बाद मैं बनाऊंगी रोटी, तो सब लोग खाएंगे पिएंगे। फिर उसके बाद मैं सारा बर्तन धो लूँगी, चूल्हा साफ़ करूँगी, उसके बाद फिर बच्चे लोगों को तेल लगा के फिर सोना रहेगा बस। तो अभी मेरा रोटी बन रहा है, सभी लोगों को खाना निकाल के दूँगी। आज का ब्लॉग फ्रेंड बस यहीं तक। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और कमेंट करके बताना कि कैसा लगा आज का blog. Bye bye, good night.